हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education. आज हम बात करेंगे VERTIGO के बारे में, dizziness के बारे में, चक्कर क्यों आता है और अचानक बॉडी का बैलेंस क्यों ख़राब हो जाता है। कई बार आपने देखा होगा कि लोग चलते चलते ऐसा लगता है कि जैसे उन्होंने अल्कोहल ड्रिंक कर रखी हो या कोई नशा कर रखा हो, उनका बॉडी का बैलेंस प्रॉपर नहीं होता है, अचानक ब्लैकआउट हो जाता है, अंधेरा आ जाता है, अचानक वो अपनी बॉडी को कोऑर्डिनेट नहीं कर पाते हैं। और कई बार देखा जाता है कि सडन बहुत बड़ी इंजरी होती है, वो गिर जाते हैं। तो यदि इस तरह का कोई symptoms, इस तरह की कोई प्रॉब्लम या इस तरह का कोई चेंज आपके अंदर है तो आप इसको सीरियसली लें। VERTIGO हो सकता है आपको, dizziness हो सकती है आपको। तो आज हम बात करेंगे VERTIGO के बारे में, dizziness के बारे में। आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और कमेंट्स करिए। और आपका मोटिवेशन हमारे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, जो हमें एनर्जी देता है, मोटिवेशन देता है। तो ये एक साइंटिफिक डिलीवरेशन है, एक साइंटिफिक चैनल है। तो आप फॉर हेल्थ एजुकेशन आप चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आज हम बात करते हैं कि VERTIGO क्या है। VERTIGO के symptoms को यदि हम समझें तो कई बार देखा होगा आपने कि अचानक आपको ब्लैकआउट दिखाई देता है, मतलब आपको ब्लैकआउट हो जाता है, आपको आसपास की सराउंडिंग्स की चीज़ें नहीं नज़र आती हैं। दूसरा, कई बारी आपकी अंडरस्टैंडिंग यानी आपकी जो मेमोरी है, आप कई बारी रिलैप्स नहीं कर पाते हैं, कई बारी चीज़ों के साथ कोऑर्डिनेट नहीं कर पाते हैं, कई बारी आप ऑब्जेक्ट को देख लेते हैं लेकिन ऑब्जेक्ट आपके समझ नहीं आता है। तो ये एक कुछ सेट ऑफ symptoms हो सकते हैं। अचानक कई बारी गर्दन में दर्द, कई बारी स्टिफनेस, कई बारी dizziness, कई बारी पैल्पिटेशन आपको होता है। तो ये सब symptoms हो सकते हैं। और आपको यदि आप किसी दूसरे इंसान से पूछेंगे तो आपको लगे वो इंसान आपको एक्सप्लेन करेगा कि क्या आपने कोई ड्रिंक कर रखी है या कोई आपने नशा कर रखा है या एग्जैक्टली क्या हो गया आपको, भाई सडन इस तरह की चीज़ें क्यों हो जाती हैं। और यदि आप एक पैरेलल एक स्ट्रेट लाइन पे चलने की कोशिश करेंगे तो आप उस लाइन पे नहीं चल पाएंगे। डॉक्टर के क्लिनिक में कई बार डॉक्टर एग्जामिन करते हैं कि वो आपको बोलते हैं कि आप स्ट्रेट थोड़ा सा वॉक करिए, तो आपको वॉक करने में डिफ़िकल्टी होती है और आपको कोऑर्डिनेटेड होने के लिए बड़ा कॉन्शियस होना पड़ता है, बॉडी को साधना पड़ता है, बॉडी को बैलेंस करना पड़ता है, एक कॉन्शियस अप्रोच लगाना पड़ता है। तो यदि ये सब symptoms हैं तो आपको VERTIGO हो सकता है, आपको dizziness हो सकता है, आपको चक्कर की प्रॉब्लम हो सकती है। अब इसके पीछे कुछ क्लिनिकल कॉज होते हैं। VERTIGO में यदि हम मोस्ट कॉमन कॉज यदि सर्च करें तो आपके जो दोनों ड्रम हैं, हमारे ईयर के पास बैलेंसिंग ड्रम होते हैं। बैलेंसिंग ड्रम का काम होता है कि हमारी बॉडी को वो कोऑर्डिनेट करें। जब हम चलते हैं या जब हम उठते हैं या जब हम बैठते हैं तो एक बॉडी का कोऑर्डिनेशन वो ठीक रखें, ये एक बैलेंसिंग ड्रम का काम होता है। तो हमारी बॉडी के अंदर दोनों कान के पास बैलेंसिंग ड्रम है, इनका काम है कोऑर्डिनेशन, कंट्रोल, बैलेंस। कई बार ये देखा जाता है कि एजिंग के साथ साथ, एजिंग होने के साथ साथ हमारे कोऑर्डिनेटेड जो ब्लड बैलेंस के लिए जो आपके ड्रम होते हैं उसमें ब्लड की सप्लाई कम हो जाती है, तो उसके कारण भी ये आपको वर्टिगो देखा जाता है। दूसरा फिर कोई इंटरनल ईयर का प्रॉब्लम, ईएनटी का कोई इशू हो सकता है। आपका ऑकुलर प्रेशर यानी आइज़ का प्रेशर कम ज़्यादा होना, आई साइड का कम ज़्यादा होना, या आपको कोई पुरानी हेड इंजरी है वो एक कारण हो सकता है। माइग्रेन एक कारण हो सकता है, ब्लड प्रेशर का लगातार बढ़े रहना एक कारण हो सकता है, आ, लगातार आपका blood sugar का बहुत ज़्यादा रहना या फिर बहुत ज़्यादा कम होना भी एक कारण होता है। बीपी और जो शुगर है आपका, दोनों ही कंडीशन आपके लिए हार्मफुल है। ना ही एक्सेसिव होना चाहिए और ना ही एक्सेसिव लो होना चाहिए। दोनों कंडीशन में आप वर्टिगो और dizziness फील करेंगे। इसके बाद आता है कि सोडियम का लेवल यदि बॉडी में बहुत ज़्यादा कम है तो आपको वर्टिगो हो सकता है। और विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी, विटामिन बी ट्वेल्व एक बहुत ही वाइटल विटामिन है जो आपके ब्लड के सर्कुलेशन में यानी आपके ब्रेन, जो न्यूरोलॉजिकल आपका जितना भी का, काम है न्यूरॉन्स के अंदर ब्लड की सप्लाई को वो कोऑर्डिनेटेड रखता है, बैलेंस रखता है। तो विटामिन बी ट्वेल्व की यदि आपको डेफिशिएंसी है तब भी आपको वर्टिगो हो सकता है। तो ये कुछ फंडामेंटल कॉजेज़ हैं <coughs> वर्टिगो के पीछे। COMPLICATIONS में यदि आप उसको रिपोर्ट नहीं करते हैं, डॉक्टर से कंसल्ट नहीं करते हैं, TREATMENT नहीं करते हैं, तो ये इसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी। फिर आपको जब आप उठते हैं, बैठते हैं, चलते हैं, तब आपको चक्कर आ सकता है। कई बार देखा जाता है कि बाथरूम में लोग गिर जाते हैं, सडन अचानक चक्कर आ जाता है, या ड्राइविंग करते हुए अचा-, अचानक चक्कर आ जा, आ सकता है, तो उससे मेडिकल इमरजेंसी डेवलप हो सकती है। तो उसको आप रिपोर्ट करें, COMPLICATIONS ना आने दें, उससे पहले ही आप डॉक्टर से बात करें। टेस्ट में, इन्वेस्टिगेशन में एक ईईजी टेस्ट होता है या फिर ब्रेन का सीटी एमआरआई करके समझ सकते हैं कि उसकी प्रॉब्लम्स क्यों आपको हो रही है। इसको डिफ्रेंशिएट भी करने की ज़रूरत है। एक चक्कर आना, मिर्गी का दौरा या दिल का दौरा या सर्वाइकल का पेन या फिर दूसरी वजह से जो चक्कर आते हैं, उससे इसको डिफ्रेंशिएट करने की आवश्यकता भी है। इसमें ब्लैकआउट होता है, सडन आपको चक्कर आता है, आपको गर्दन में कोऑर्डिनेशन मतलब पेन आएगा, लेकिन थोड़ी देर के बाद आप नॉर्मली फील भी करते हैं। तो इसका दूसरे जो चक्कर आने के कारण है उससे डिफ्रेंशिएट करना भी इसको इमीडिएटली बहुत ज़रूरी है। TREATMENT में आपको मेडिकल TREATMENT के साथ-साथ कुछ एक्सरसाइज और आपको सोने का तरीका, बैठने का तरीका, चलने का तरीका, ये थोड़ा सा बदलना होगा। जब आप बिस्तर से उठें तो बॉडी को, नेक को और आप अपने दोनों हाथों को और शोल्डर को थोड़ा सा मूव करें, पाँच मिनट बैठें, उसके बाद मूव करें। बाथरूम में थोड़ा सा कॉन्शियसली आप जाएं, प्लस जब आप बैठते हैं उठते हैं थोड़ा सा आप कोऑर्डिनेशन का ध्यान रखें। इसके साथ साथ जो आपका मेडिकल TREATMENT है, आ, मेडिकल TREATMENT के साथ साथ डॉक्टर आपको एक <clears throat> वर्टिन sixteen M G tablet three times a day prescribe कर सकते हैं, along with the vitamin D and the vitamin D.
ये आपको हेल्प करेगा। प्लस बहुत अच्छी नींद, प्लस आपको यदि आईसाइट का कोई प्रॉब्लम है, ऑकुलर प्रेशर है, तो आप इमीडिएटली आप स्पेक्स लगाइए। इसके बाद कुछ पर्टिकुलर एक्सरसाइज हैं जो आपको वर्टिगो में डायरेक्टली हेल्प कर सकती हैं। तो फर्स्ट एक्सरसाइज में आप दोनों शोल्डर्स को, आप दोनों शोल्डर को स्ट्रेट खींचिए और आप दोनों अपने कान से लगाने की कोशिश करिए और इसको आप वन टू फाइव सेकेंड होल्ड करिए। देन अगेन तो एट टू टेन टाइम्स ये आप एक्सरसाइज करेंगे, इससे आपको वर्टिगो में फ़ायदा होगा। सेकेंड एक्सरसाइज में फॉरवर्ड और बैकवर्ड रोटेशन, आप शोल्डर्स को आगे की तरफ रोटेट करिए, देन बैकवर्ड रोटेट करिए। ये एट टू टेन टाइम्स आप इसको रोटेट कर सकते हैं। ये टू एक्सरसाइज है। एंड थर्ड एक्सरसाइज में आपको क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज नेक को रोटेट करना है। कोई ऑब्जेक्ट भी बना सकते हैं, पेन से कोई सर्कल घेरा भी बना सकते हैं, वो आपको हेल्प करेगा। क्लॉकवाइज घुमाएं, फिर एंटी क्लॉकवाइज घुमाएं। आप एट टू टेन टाइम ये रिपीट करेंगे, दैट विल बी हेल्पफुल। ये वर्टिगो में आपको रिकवरी में मदद करेगा। बट इमीडिएटली आपको जो symptoms हैं उनको आइडेंटिफाई करें, मेडिकल TREATMENT लें, उसके साथ ये एक्सरसाइज करें और कॉन्शियसली उठते हुए, बैठते हुए, चलते हुए इसका थोड़ा सा ध्यान रखें। Thank you very much and take care yourself.